सरकार गरीबों के विकास के लिए कई योजनाय लाती है लेकिन अधिकारियों और कर्मचारियों की लालच के बदले गरीबों कोन का लाब नहीं मिल पाता है ऐसा ही एक मामला मंडला जिले के बिछिया विकास खंड की ग्राम पंचायत ककईया में सामने आया जहां पर पीएम आवास योजना के नाम पर बड़ा भष्टाचार उजागर हुआ है गाउं के ही एक व्यक्ती ने रोजगार सहायक और सचिव पर पीएम आवास के बदले पैसे लेने का रोप लगाया है पैसे नहीं देने पर गरीब को पीएम आवास नहीं दिया गया मंडला जिले की पंचायत ककईया के ग्रामीन जीवन लाल उईके ने रोजगार सहायक और ग्राम पंचायत सचिव पर भष्टाचार का आरोप लगाते हुए कहा कि मेरा पीएम आवास दो तीन साल पहले आ चुका था लेकिन रोजगार सहायक और सचिव के द्वारा मुझसे दस हजार रुपे की मांग की गई अब मैं गरीब आदमी इन लोगों को पैसा नहीं दे पाया इस वज़ए से मेरा आवास नहीं बन पाया मुझे मजबूरन शोचाले में रहना पड़ता है इसकी शिकायत मैंने 181 में भी की थी लेकिन रोजगार सहायक और सचिव के द्वारा मेरा मोबाईल लेकर मेरी शिकायत को बंद करवा दिया गया जिस वज़े से मैं परिशान हूँ और मुझे बरसात की पानी से बचने के लिए शोचाले में रहने को मजबूर किया गया जिसकी क्या बोलता है इसकी शिकायत आप और कहीं कि दूए जाएक वहां किया था मनला और एक से क्याती ने दिए नहीं किया है आप अजय तो और दो चलेक्टर कॉर्गार्वाई कर रवाई किया आगी जैसे और भी कि आ दो कि में ठाख है कि करिक नहीं हो जाय दोच उब यह कुछ ते मोबाला में नमबर थे मुछा कोड़ा वागि नमें नाम करोड़ कोडरा दिनाम कर जिंच कुछ दूनाम कर दीस निग्राजिया जिए आपको नहीं मालम है लिए इने से अपने अचित्ट कहा अब है तो तो कोन आया था कुछ रजा तो आप इस चैनल के माद्य हम से सरकार से अपनी सिकायच दर्च करा सकते हैं जी आप बता दें तो अब क्या चाह रहे हैं कि आसका मेरा मगान बनना की साथ मगान रखने की जिए प्रसादी में कहा होते रहे हैं कि दादा आप सोचालाए में समान रखे हो तो क्या यहां सोचालाए में आप रह रहे हैं आपके पीम आवाद सेंक्सन ना होने की वज़े से क्या बता हूं मैं इसी में रहता हूं साथ यह लोग मेरे सपई समगाते हैं और मेरे घर ही नहीं बना है और मेरे आगे हैं मकान पई मंदला से सलीम खान की रिपोर्ट